काफी फिरी है लाइफ और भिटाई का एक खेर भी है के नक्का जलनका पल नक्की रावर डहम है आणे विजन आहर है रोडियो रता गुल मारू पाना मुल मली रहू मरकडू यनि के नक्का जलनका पल यहां कोई रोक टोक नहीं है नक्की रावर डहम कोई टेक्स नहीं है तो दो भिटाई जो धर में आया वो खेरान हो गया कि यहां कोई चुंगी नहीं ले रहा है यहां मवेशी चर रहे हैं के लिए जमीन कोई बाउंड नहीं वो कहीं भी जा रहे हैं तो काफी फ्री लाइफ है लिबरल लाइफ है कोई पाबंदी नहीं है कोई ज्यादा discipline नहीं है, कोई लूटने वाला नहीं है, कोई यहाँ चोरी नहीं होती है, चोरी का यहाँ concept नहीं है, लूट मार का system नहीं है, यहाँ बक्रियां, यहाँ के मवेशी चले जाते हैं दूर दूर तक कोई उनको काट के खा जाए, यह होता ही नहीं है, कोई किसी के कि तरफ देखता नहीं है और और अरते हिली बाकी सुसाइट की हो जासे काफी लिबर है आप देखेंगे कोई ओरत जो है दरक पे चड़ी हुई है वहां पते ले रही है लकडी ले रही है और अकेली अकेली चल रही है बाकी सिंद में यह तो नहीं होता है मुश्किल होता है कि अकेली ओरत जाए और मजदूरी करे यहां तो काम पूरा ओरत करती है पानी ओरत बरती है और दूर दूर कोई में है अब जैसे मारवी बहुत खुबसूरत लड़की थी वो कोई पे गई पानी बरने कहानी यह है होना तो यह चाहिए कि एक घर की नौजवान खुबसूरत लड़की अकेली के से जाए कुवें पे कुवां गाओं से बार तो काफी लिबर्टी है मौज़ुद सुसाइटी में कुई ज्यादा दबाव नहीं है लेकिन बूक बहुत है गिजा कम है और वसाइल बहुत कम है लोगों में इनिशेटिव कम है लोग थोड़े पे खुश रहते हैं और डर डर के जीते हैं और सब हुमन लाइफ गुजारते हैं अब ये किसी को रोमेंटिक लगे तो उसकी अपनी वो है वही बहुत ज़्यादा खाके लोग मरते हैं बीमार होते हैं या बहुत बिजीर है के लोग जो हैं वो इस्ट्रेस में चले जाते हैं यहां तो फुरसत है खुला आस्मान है तारे हैं चांद है खुली हवा है बहुत थोड़ा खाना है कोई बर्डन नहीं है काम का कोई डेडलाइन नहीं है, दियात में अखवार मीं नहीं आता, डेट का भी मालूम नहीं होता है पंदरा पंदरा बीस बीस दिन, जेब में एक रुपया भी नहीं है, फिर भी गुजारा हो जाता है गर में कुछ दाने पड़े हैं, लकड़िया आ गई हैं, वो पके हैं, रोटी पके हैं, गुजारा हो गया है यहां हिंदू धरम की भी प्रैक्टिस कोई स्ट्रॉंग रही नहीं सब की पूजा एक सी अपनी अपनी रीत, मस्जिद में जाए मौलवी, और कोयल गाए गीत अगर हम देखें तो कोई ज्यादा बड़े मंदर, बड़े पंडित, या कोई रिलिजन का कोई ज्यादा ट्रेडिशन नजर नहीं आता अगर आप गाओं में चले जाएंगे तो आपको कोई बड़ा मंदर भी नहीं मिलेगा ऐसी करनी कर चलो हम हसे जग रोए कोई मस्चद भी नहीं थी, यह मस्चद नहीं जो बनी हैं यह जब से कोई से डोनेशन आई, करतर से डोनेशन आई या एंजियोज मुक्तिल्फ रिलीजिस बनी, उन्होंने मस्चद नहीं बनाना शुरू कर दी, नहीं तो कोई बड़ी सेलिबरेशन रिलीजिन की यहां होती नहीं थी, वो साधी लाइफ चलती थी, जैसे हम भीलों से पूछते हैं, भई आप अपने मुर्दों को गाड़त जाते हैं, कोली लोगों को भीलों को क्रिस्चन करते हैं या कादियानी करते हैं, तो वो लाइटली हो जाते हैं, चलो मैं क्रिस्चन हो जाता हूं, मेरा नाम लिख लो, और एक दो साल के बाद वो केते हैं, वो उसको छोड़ दिया, भी फिर में भीलों, तो वो मजभ को भी ज्यादा सीरिसली लेते ही नहीं बहुत लाइटली लेते हैं कोई उन्हें पैसा दे दे कि कादियानी हो जाओ चलो हो जाता हूँ कादियानी क्या है इसमें थरके तक्रीबन सब गाउं में पांच बज़े से औरते होटना खिरू करती है माल मवेशी जो होते हैं उसका दूद निकलना होता है उसके बाद चाय बनाती है और बाकी घर का काम जो होता है नाच्ता जो होता है घर की सफाई है उसके बाद वो मर्द वगर जो होते हैं वो अपने कामों पे चले जाते हैं वो पानी लेने के लिए जाती है सबसे मुश्किल जो काम है वह पानी लाना है जो कि फरके किसी भी गाउं में धर करीब पानी का खुणा नहीं होता है बहुत मुश्किल से इसे को गाउं मिलेंगे तो वह कभी कभार 2 km, 5 km यह विन एसे भी गाउं वाजा आठ किलो मेटर भी जाना पड़ता है। औरतें ज्यादा तर पानी लेने के लिए जाती हैं। वो उंट तो अरत नहीं इस्तेमाल करती हैं। गदे पर पानी जो होता है। वो लेने के लिए। दो से धाई गंडे इस पानी लाने में लगते हैं उसके बाद उसका फिर होता है कि खाना पकाना। गवाउं मेज ज्यादातार खाना पकाना शुरू करते हैं जारा बारा के बीच में। उसके बाद कोई उनके लीए पाटिंड औ, पो इंटरेंडमेंट राइडर जाने का नहीं होता है। तो और सहरा दिन फिर सुई का काम क करनी नहीं आती है तीन बजे तक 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 रिबन यह होना का होता है उसके बाद चाय होती है धाई टीन बजे जो शेहरों में लोग खाना खाते हैं उस वक्त गाउं के लोग चाय बनाते हैं चाय के बाद फिर शाम को वही पानी का होता है जिननें जैदा दूर पानी हो एक तो भर लेते हैं रखाने कुछ ना सिonकोदी है परमेकर खाने की तैहरे माल मोवेशी जुह आटियों ना दूड निकालते है उसकी जो वह और शॉटे बच्चहे खते हैं जा गान की Tubuh hin तक ज्यादातर वोड़ते हैं तो खाना खाकर अपना सारा काम ठाने के बाद भुषरा बच्यों का, मर्दों का यहो करके सहुझाते हैं ये तो नार्मल डेज हैं जब बारिश की सिजन होती है खेतों के काम होते हैं तो वो तो सुबह तकरीबन यारा बजे अपने घर का काम करके जली जाती है खेत पे सेविंटीज के बाद जब थर्व में तबदीली आना ये तरकी आना शुरू हुए तो सबसे बड़ा खत्रा जो था पहला जो शिफ्ट आया वो ये था कि बार्टर एकनामी से कैश एकनामी पे शिफ्ट हुए और लोग उसके लिए पैयार नहीं थे इसलिए बहुत सारे फरस अब हम जब देखते हैं कि इतने अर्से गुजरने के बाद वो प्रोसेस में उस ट्रांजिशन में शामल हुए तो अभी एक उमीद बनती है कैश एकनामी का जो ट्रांजिशन आई बाटर से अब लोग उने उसको समझना शुरू कर दिया है अब उससे ज़्या पाइदा ल अबना काउन इता है कि अच्छी की बेली क्या है कश को कि स्त्रा में उसके आइड़ा है अगर आप पिछले तस साल आई हो अगो ते यह उते और अबी आते तो आपको भी एक तैजब हुए तो अब तर्कांगे जिसमें ओंट नजरा थे जिसमें उंट नजराते थे जिसमे जिसमें गोडे सवारी हो रही होती थी थी तब दिली रोड मावी थी उसमें सबसे ज्यादा तो रोड नेटवर्क्स, क्रमिन्यूकेशन, जिसमें तेलिफॉन्स का बहुत बढ़ी संबता दें हैं, पानी के ऊपर नए तरीके से काम किये जा रहे हैं, पाइप लाइन्स के जर तद्दीली हो रहे हो रहे हैं इस तर्में इस सुरत तरहल में जो एक नई चीज हम देखते हैं यह हैं मवजूदा थर्मे के एक स्किल जो लोगों के पास मवजूद था, एक विजडम जो लोगों के पास मवजूद था, शर्वाइवल का उसको एक नया चांस है उसको एक बनते जा रहे हैं और शेहरों जा रहे हैं अगर उनके पास कोई स्किल है स्टिचिंग का तो गार्मेट में काम कर रहे हैं तो यहां पर इंजिनियरिंग का किकड़े अगर यहां चला सकते हैं तो वहां पर रोटर मुपेनिक भी चला सकते हैं एकनामी जाहर है रही है, रामिटन्स आना शुरू हो गया है, बहुत सार आइसा टुरिजम का पिछले साल पहसातों में देखा गया, कि एक एक दिर में पांच-पांच अजार लोग भी थर में इंटर हुए तफरीक एग एक नया थर देखने के लिए, जुए रोड मुझे थ यह एक भी टूथाउजन्ट के बाद जितना भी डौट आरहे हैं यह आने का इंकाम है, जो के नई बात नहीं होगी लेकिन उसको अफर इतना नहीं हो जितना हुए नहीं उखनागी नहीं आसकता है, नहीं प्वाशी कि एन्गिए पर दूख यहां पर रोड है तो चारा भ में वो फेसिलिटेट हो जाएंगे लेकिन वो कि सहत के हवाले से भी देखा जाएंगे वो एकसेसिबुल है और वो कहीं से भी किसी भी गाउं से दो गंटे के अंदर आप स्पीटर तक पॉंच सकते हैं यो पहले मौकिनी था ठर में पहली दफ़ा हमने ये भी देखा है कि प्राइवेट और पब्लिक प्राइवेट स्कूल को तो एडुकेशन में भी एक अमीद की किरन नजर आ रही है कि पब्लिक सेक्टर से हटके भी एक एडुकेशन की तरफ तवज़ जा रही है उसकी वज़े से जाहर है ये नादी ताली में ने काम-काम बढ़ गया है सहरा ये थर जहां हम कहते हैं कि अपने खाबों को समार कर रखना क्यूंकि सहरा के मसाफिर की मंजिल मिट जाएगी अगर तुमने खाब भुला दिये प्सक्राइग जाएगी निटी की यहां हलाडे राम मारो दिलर्शों पिचब निटी पीलों निसकी यां हलाडे ट्रुकेशन की वज़े खाब तन्सकी यां हलाडे करा जवासा सोई मन भाइन ही हावल दो नर्जादा जोर्ड है अमेना अपरीवात पीक अरूड़ा हुआ